हमारे chapter number 3 की pair of linear equation in two variable की second video है so हमारा second video का second question so 2x minus y is equal to 1 तो यह हमारी first equation है 6x minus 3y is equal to 3 यह हमारी second equation है so अब हमें इसका algebraic formation और graphical formation निकाल ला है और उसके साब से हमें इसके answers निकाल ला है तो अब हम कर लेते हैं algebraic की so हम लिख लेते हैं algebraic हमारा so अब हम यहां पर देखते हैं कि जो हमारी equation first है इसको हम resolve कर सकते हैं और हमारा y निकल आएगा तो हम देखते हैं for sorry for equation first equation first हमारी क्या है 2x minus y is equal to 1 तो आप यहां से हमारे पास हो जाएगा y is equal to 2x minus 1 ठीक है तो यह हमारा y निकल आए तो हम यहां लिख देंगे substituting यानि हम put कर रहे हैं y को एन एक्वेशन कौनसे एक्वेशन में बचलेगे में पास सेकंड तो हमारे एक्वेशन सेकंड में हमें y को put करना है तो एक्वेशन सेकंड राइट कर लेते हैं 6x minus 3y is equal to 3 तो यहां से यह एक्वेशन हो जाएगा तो आप देखेंगे कि यहां पर गलती है दिख रहा है पुबुच नहीं दिख रहा तो भाई वेड़ा गर गया इथा जो माइनस माइनस था इधर यह प्लस नहीं हो जाएगा यह यही ट्राइ कर रही थी आपने सोचा हो तो बढ़ी है ना सोचा हो तो भाई बेड़ा गर गया तो 6x minus 6s हमारा कर जाएगा क्योंकि यह प्लस का यह माइनस का है तो हमारे पास बज़ेगा 3 is equal to 3 तो यह दूरो एक्वल है तो यह हमारा हो जाएगा infinite solution ठीक है तो इसी solutions को अब हम graphical way से represent करेंगे यह हमारा algebraic था तो अब हम graphical से करेंगे अब हम राइट कर लेते हैं हमारा graphical तो इधर हम अपनी equation राइट करें फर्स्ट equation तो यह हमारी यह है और second equation इसाइट राइट कर लेंगे 6x minus 3y is equal to 3 तो अगर आप last time मैंने जब algebraic का किया था तो अगर आपको याद हो कि अगर हम equation 2 को 3 से डिवाइट करें कि जो कि हमारा answer निकला था solution अगर हम इसको डिवाइट करें तो हमें first equation मिलेगी तो आप ऐसे भी पता लगा सकते हैं कि infinite solution यानि value of x will be same ठीक है एक जैसे हमारा 3 is equal to 3 answer आगे था तो अब हम graphical वे करेंगे तो हमें इससे पहले हमें इसके solution निकालने पड़ेंगे तो इससे पहल 1 2 3 हमें डब्या बना लेंगे और इधर और इधर भी सेम ऐसे हैं तो य तो तो तीन डब्या बनाने ऐसी बना लेता हैं क्योंकि फेर तो है नहीं आप लोग समझ जाएंगे तो अब हम पहले इसके निकाल लें तो पहले हम क्या लिए अब अब हम लेट करेंगे हम लेट कर लेते हैं लेट x is equal to 1 तो अब हमारे ही क्या है अगर आप देखें तो हम इसको कैसे solve कर सकते हैं हमने last time कैसे किया था y is equal to 2x minus 1 है ना ऐसे किया था तो अब हम इसमें put करेंगे ठीक है तो अब हमने लिया आए x1 तो y is equal to 2 into 1 and minus 1 तो 2 minus 1 तो यह हमारे पास हो जाएगा 1 तो y and y तो इधर यह 1 x हमारा 1 तो यह भी हमारा 1 and 1 हो जाएगा ठीक है तो अब हम अगला करते हैं क्योंकि हमें और चाहिए तो और चाहिए तो लेट यह लाइन की देते हूं मैं लैट x is equal to 2 तो x हम यहां पर 2 रखना है so y is equal to 2 into 2 minus 1 4 minus 1 is equal to हमारा आ जाएगा पर हम यहां minus क्यों ले भाई 3 की क्या जरूरत है minus की value ना ले ले हम इधर तो हम एक काम करते हैं हम इस x को minus 2 बना देते हैं ठीक है इधर minus बना देतेंगे तो इधर minus 4 आ जाएगा तो इधर हम minus 5 लेने क्योंकि हमें negative भी लेने पड़ेगी तो यहां पर हमारा y हो जाएगा minus 5 और इधर हमारा x सा minus 2 तो minus 2 bracket minus 5 ठीक है तो यह हमारा हो गया है तो अब हम करेंगे हम let कर लेते हैं let x is equals to 3 y is equals to 2 into 3 minus 1 तो 6 minus 1 is equals to 5 तो y हमारा 5 and x हमारा 3 so 3,5 ठीक है तो यह हमारा हो गया है यह हमने बढ़ लिया है तो अब पारी है हमारी इसकी तो यह तो result होगा नहीं तो हम इसको ऐसे करना पड़ेगा let x is equal to 0 तो हम x यहां पर 0 पुट कर लेंगे क्योंकि देखिए यह हमारी इधर है minus 3y is equals to 3 so अब यहां पर देखिए हमारी यह आ जाएगा तो यहां पर से 0 या जाएगा आपको लिखना है तो लिखो मत लिखो करना ज़रूरी नहीं है तो 3y is equals to 3 y is equals to 3 upon 3 and y is equals to इधर minus बस चला है तो इधर minus लिख लो अगर आप यहां पर लेके जाना चाहिए तो लेके जा सकते है तो y is equals to 1 तो y is equals to minus 1 क्योंकि इधर minus था तो इसमें ही आएगा minus 1 हमारा y आगे है और x था हमारा 0 तो 0 minus 1 ठीक है तो अब हम लेते हैं next तो हम क्या लेट करें लेट x is equals to 1 लेट कर लेते हैं तो 6 into bracket 1 6 into 1 minus 3y is equals to 3 6 minus 3y is equals to 3 minus 3y is equals to 3 and minus 6 to 3 minus equal जाएगा हमारा minus 3 इधर minus 3y है तो minus y is equals to minus 3 upon 3 1 and minus थोड़ा एक क्राइक हो गया था इसलिए इसको देखना तो minus y is equals to minus 1 to minus minus cancel तो हमारे पास आजाएगा y is equal to 1 तो हमने x किया था हमारा 1 तो यह भी 1 तो यह हम इधर bracket में लिख लेते हैं तो अब हमें last equal चाहिए तो अब ले लेते हैं y क्योंकि y का हमने कोई use नहीं किया है let y is equal to हम ले लेते हैं 7 ठीक है तो 6x minus 3 into 7 is equal to 3 तो 6x minus 21 is equal to 3 6x is equal to 3 plus 21 जो कि हो जाएगा हमारा 24 तो 6x is equal to 24 x is equal to 24 upon 6 so यह हमारा cut हो जाएगा तो हमारा x जाएगा हमारा 4 तो यह हमारा 24 होता है so अब हम यहां पर write कर लेते हैं तो y हमारा 7 x हमारा 4 है तो यह bracket बन जाएगा ऐसे 4 and 7 तो अब आप भी write कर सकते हैं यह reverse करके देख लीजगा वीडियो को तो अब हम करेंगे हमारे graph में पुटे इन दोनों को तो इन दोनों points को मैं on the side में write कर लेती हूं so friends ऐसा बनेगा हमारा graph इसका इन points का तो यह जो है यह 1 1 1 1 1 minus 2 and minus 5 and हमारा 3 यहां पर आता है हमारा 3 and इतर आता है 5 तो यह वाला यह वाला and यह वाला जो हमारे points है यह है हमारे 2 x minus y is equals to 1 k and जो हमारा यह है 6 x minus 3 y is equals to 3 इसके points है 0 minus 1 1 1 and हमारा 4 6 तो यह देखिए ऐसा बनेगा हमारा graph थोड़ा यह line जो है यह थोड़ी टेड़ी जाएगी ठेक है क्योंकि यह same थे तो पर एक पर एक पर ही तो आ रहा है यह same meet कर रहे है तो मेरे graph में थोड़ी problem हो गई होगी आप अपने graph book में एक बार खरीद के देख लीजेगा उसमें बना लीजेगा तो अब हम मिलते हैं हमारी next video में बाई बाई झालए कर दो लीजेगा एक बाई है